Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम फिफ्थ क्लास की पाठ्यपुस्तक ganit ka Jadu का chapter 11 क्षेत्रफल और घेरा के सवालों को समझेंगे और हल करना सीखेंगे। तो देखिए, हमारा पेज नंबर है 148। अपने अंदाजे की जांच करो। तो यहाँ ध्यान से देखिए बच्चों, आप साथ में आपके पास बुक भी अवेलेबल होंगी तो आप अपने पास अपनी बुक में भी देख सकते हैं और मेरी आवाज को ध्यान से सुनिए। और देखिए, पहला है हमारा कि पीली आयत को मापो, यह डैश सेंटीमीटर लंबी है। कितनी सेंटीमीटर लंबी है हमें बताना है। तो इससे पहले वाला जो है, मैंने अपनी पहले एक और वीडियो बना रखी है, उसमें आपको ये दो पेज समझा दिए थे। तो ये वाली पीली आयत है बच्चों, इसकी बात चल रही है नेक्स्ट पेज पे, ठीक है। ये जो आयत है इसकी लंबाई, ये वाली लंबाई होती है और ये होती है चौड़ाई। तो इसको हमें मापना है, किससे? स्केल से। ये देखिए, ये स्केल है, आपको स्केल से मापना तो आता होगा ना। इस पे नंबर्स लिखे होते हैं, जीरो से स्टार्टिंग है, जीरो वन टू थ्री फोर, इस तरह से नंबर होते हैं। ये सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है। जैसे ये फाइव तो फाइव centimetre, six centimetre, seven centimetre, इस तरह से काउंटिंग होती है इनकी। तो यहाँ पर कैसे मापते हैं पता है? इस कॉर्नर पर जीरो जो लिखा है ना, जीरो वाला जो लाइन है, उस पे इस तरह से हम स्केल को रखेंगे और इसको आसानी से मापा जा सकता है। ये यहाँ पर ये वाली लाइन कहाँ तक आई? चौदह तक, फोर्टीन। तो ये हो गई इसकी लंबाई फोर्टीन सेंटीमीटर। और इसकी चौड़ाई भी साथ में ही बता देती हूं मैं आपको। ये देखिए, यहाँ देखो, जीरो से ही शुरू करेंगे हम, यहाँ जीरो पे रखेंगे और कितनी हो गई ये? आठ सेंटीमीटर, यानी एट सेंटीमीटर। तो इसकी लंबाई कितनी हुई? फोर्टीन सेंटीमीटर। और बताओ इसकी चौड़ाई कितनी हुई? एट सेंटीमीटर, यानी आठ सेंटीमीटर, ठीक है। एक और बात है कि अब इसमें जो है कितने डाक टिकट लगेंगे, तो देखिए ये वाली इस वीडियो में मैंने पहले वाली वीडियो में ये बात समझा दी थी कि कितने डाक टिकट लगेगी, ये लगाकर भी समझाए थे। अब हम इसकी काउंटिंग करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो लंबाई में तो सात डाक टिकटें लगेंगी और चौड़ाई में कितने लगेंगी? एक दो तीन चार।
ठीक है, अब आओ आगे पेज पर इसके जो खाली स्थान दे रखे हैं उनको समझते हैं। यहाँ देखिए, पहला क्वेश्चन था ना हमारा कि पीली आयत को मापो कितने सेंटीमीटर लंबी है, तो बताओ बच्चों कितने सेंटीमीटर थी? शाबाश, चौदह है, फोर्टीन थी ना, तो हम लिख देंगे चौदह। इसकी लंबाई में कितने डाक टिकट लगाए जा सकते हैं? तो मैंने बताया था ना पिछले पेज पर, कितने थे बताओ शाबाश, याद है? सात। अब आगे देखो, यहाँ है आयत की चौड़ाई कितनी है, तो चौड़ाई भी हमने नापी थी, बताओ कितनी थी? आठ सेंटीमीटर। तो हम लिख देंगे यहाँ पर आठ सेंटीमीटर। इसकी चौड़ाई में कितने डाक टिकट लगाए जा सकते हैं बताओ बच्चों? चौड़ाई में वो भी मैंने बनाकर दिखाए थे ना आपको, हाँ चार, शाबाश। अब है पूरी आयत को ढकने के लिए कितने डाक टिकटों की जरूरत पड़ेगी, तो ये बताओ बच्चों कैसे पड़ेगी। ये देखो, अब जैसे ये वाला है तो हम इस तरह से लाइनों को बढ़ाकर आगे करके और इस तरह से भी सारी लाइनों को हमें काउंट करना पड़ता है। तो ये तो टाइम भी ज्यादा लगता है, टाइम वेस्ट भी होता है इससे, है ना। इसका एक आसान सा क्या तरीका है, मैंने इस वीडियो में, इससे पहले वाली जो वीडियो बनाई उसमें भी बताया था कि क्या करना होता है इसके लिए हमें इसकी लंबाई में जितने भी टिकट आए हैं और चौड़ाई में जितने भी टिकट आए हैं उन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि गुणा कर देंगे, तो हमारे टोटल टिकट्स आ जाएंगे। ठीक है, अब देखो यहाँ है पूरी आयत को ढकने के लिए कितने, तो बताओ बच्चों शाबाश, लंबाई में कितने डाक टिकट आए थे? सात डाक टिकट आए थे, है ना। और चौड़ाई में कितने आए? चार। तो इनको गुणा कर देंगे, सात चौके अट्ठाईस, तो कितनी टिकटें आ जाएंगी यहाँ पर? अट्ठाईस टिकटें आ जाएंगी। आगे है तुम्हारा अंदाजा कितना सही था, तो हमारा अंदाजा बिल्कुल सही था, है ना। तुम भी अपना अंदाजा देखना बच्चों, अपने उसमें करके देखना। आगे है आयत का कुल क्षेत्रफल कितना है। आयत वही आयत, आयत की लंबाई कितनी थी? शाबाश, सात, है ना। और चौड़ाई कितनी? आयत की चौड़ाई कितनी है? चौड़ाई आठ सेंटीमीटर थी, है ना, ये वाली। और इसमें डाक टिकटें थी ये तो सात, हाँ चौड़ाई यहाँ दे रखी है, सॉरी। ये आयत की चौड़ाई कितनी थी? आठ थी। और लंबाई कितनी थी आयत की बताओ, की थी ना हमने, आयत मापो और इसकी लंबी इतनी ये रही। हाँ ये चौदह सेंटीमीटर। आयत की लंबाई कितनी थी? चौदह सेंटीमीटर और चौड़ाई कितनी? आठ सेंटीमीटर। यही थी ना? अब इसने पूछा है कि आयत का क्षेत्रफल कितना है? तो मैंने आपको बताया था क्षेत्रफल निकालना पीछे भी, पिछली वीडियो में। ये देखिए, दोबारा से एक बार बता देती हूँ। यहाँ पर बताया था मैंने कि क्षेत्रफल निकालने का क्या तरीका होता है। क्षेत्रफल निकालने का होता है आयत की लंबाई गुणा चौड़ाई। तो अब यहाँ पर देखिए, लंबाई चौदह सेंटीमीटर दी गई है तो चौदह लिखेंगे। चौड़ाई कितनी दी गई है शाबाश, कितनी थी उसकी आयत की? आठ सेंटीमीटर। तो हम यहाँ लिख देंगे आठ सेंटीमीटर और इन दोनों को हम गुणा कर देंगे। चौदह अट्ठे कितना हो गया? एक सौ बारह। और ये कितना है सेंटीमीटर में है और क्षेत्रफल हमेशा वर्ग सेंटीमीटर में लिखा जाता है। आ गया समझ में? ये बात सभी बच्चे ध्यान रखना कि हमेशा क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर यानी कि सेंटीमीटर स्क्वायर में आता है। आ गया समझ में? अब देखिए आगे है हमारा आयत का परिमाप क्या है। तो यहाँ हम देखेंगे कि आयत का परिमाप, तो बच्चों आपको परिमाप निकालना आता है, चलो उसके लिए भी मैं आपको परिमाप निकालना भी समझा देती हूँ। बहुत ही इजी होता है। जिस तरह से ये अक्षेत्रफल है, है ना, ये अक्षेत्रफल, अक्षेत्रफल में क्या होता है कि हमें अंदर का जितनी भी घेरी हुई जगह होती है वो हमारा अक्षेत्रफल होता है। लेकिन परिमाप में क्या होता है, बाहर का जो घेरा है, जो हमारी ये बाउंड्री है, उसी को परिमाप बोलते हैं। आ गया समझ में? हाँ देखिए अब जैसे ये परिमाप के बारे में मैंने बता दिया, ये आयत है बच्चों, ये तो पता है ना आयत क्या होती है, जिसके आमने सामने की दोनों भुजाएं इक्वल हो, ये वाली दोनों इक्वल होती हैं और ये वाली दोनों बराबर इक्वल होती हैं, तो ये है आयत। इसका परिमाप कैसे निकालते हैं पता है? अब जैसे इसकी लंबाई, लंबाई कितनी है इसकी आयत की? चौदह सेंटीमीटर, और इसकी चौड़ाई कितनी है दे रखी है ना, हमने मापी भी थी स्केल से, आठ सेंटीमीटर, ये इस तरह से। तो इसका परिमाप कैसे निकालते हैं हम? वैसे तो बच्चों मैंने अपने चैनल Online Study Hub में परिमाप पर एक वीडियो बना रखी है, अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी है और आप परिमाप के बारे में जानना चाहते हैं तो Online Study Hub मेरे चैनल पर जाइए और वहां पर आपको बड़ी ही आसानी से, बहुत ही आसान तरीके से आपको परिमाप के बारे में समझाया गया है, वो देखकर समझ लेना। उसमें मैंने आपको त्रिभुज का, आयत का, वर्ग का सभी परिमाप अच्छी तरह से समझाए हैं। तो अब, अब ये देखिए, ये तो है आयत का परिमाप। इसके लिए क्या करते हैं हम, लंबाई और चौड़ाई है ना, तो हमें सबसे सिंपल तो ये होता है कि इनकी चारों का जोड़, यानी कि मान लो ये ए बी सी और डी चार भुजाएं हैं। सबसे सिंपल परिमाप निकालना तो होता है ये कि हम क्या करेंगे, ए बी इन भुजाओं को जोड़ देंगे, ए बी और बी, ए बी सी और ये डी, ए बी बी और इसको जोड़ देंगे डी को, ठीक है, plus A C plus C D. इस तरह से हम चारों भुजाओं को जोड़कर भी परिमाप निकाल सकते हैं। ये ए बी चौदह है, बी डी कितनी है, आठ है, है ना, और ये ए सी की भी आठ ही हो गई, ये भी आठ, और ये सी डी कितना हो गया, चौदह। तो इस तरह से भी हम परिमाप निकाल सकते हैं इनको चारों को जोड़कर, लेकिन ये थोड़ा सा लंबा सा हो जाता है, है ना बच्चों। आप ये जोड़कर मुझे बताना यहाँ पर कितना आएगा, ठीक है। अब देखो इसका एक और दूसरा तरीका बताती हूं मैं। परिमाप का एक फॉर्मूला है, लंबाई जमा चौड़ाई, और उसको हम क्या करते हैं, ब्रैकेट में करके बाहर हम दो लेकर आते हैं। क्यों किया ये दो बताओ? दो लंबाई है इसकी और दो चौड़ाई है। अगर आपको नहीं समझ में आया तो मैं एक बार दोबारा से यहां देखो, दो लंबाई, दो लंबाई है ना इसकी होगी, और जमा दो चौड़ाई, इनको हम जोड़ना होता है, वही हमारा परिमाप होता है। बाहर की जो बाउंड्री है उसको जोड़ना, ये परिमाप निकलना आएगा। दो लंबाई जमा चौड़ाई, तो हम क्या करते हैं, दो इसमें से जो है हम बाहर निकाल लेते हैं। आ गया समझ में ना बच्चों? दो हम निकाल लेंगे, कितना बच गया, लंबाई जमा ये दो बाहर चला गया, कितना बच गया, चौड़ाई। तो इस तरह से जो है परिमाप का फार्मूला बनता है। मैंने इसमें आपको परिमाप का फार्मूला भी बनाना बताया है, ये फार्मूला है, इसी पर हम लिख देंगे दो गुणा, ब्रैकेट में ही रखना है बच्चों ये लंबाई जमा चौड़ाई को, क्योंकि यहाँ तो गुणा है, ये जमा है, अलग अलग हो गया ना। तो लंबाई कितनी है, चौदह है, प्लस चौड़ाई कितनी है, आठ। अब इसको हमें सोल्व करना है और परिमाप आसानी से निकल आता है। दो गुणा चौदह और उसमें आठ जोड़ो, शाबाश, कितने हुए बताओ शाबाश, हाँ बाईस है ना। अब क्या करेंगे, बाईस दूनी चौवालीस, तो कितना आ गया परिमाप, कितना आया, चौवालीस सेंटीमीटर आया। अब यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है, यहाँ वर्ग सेंटीमीटर नहीं लिखना बच्चों, हम क्षेत्रफल हमेशा वर्ग सेंटीमीटर में आता है, लेकिन परिमाप जो है मीटर में है तो मीटर में, सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर में।
ठीक है? और क्षेत्रफल में वर्ग लगाया जाता है, अगर मीटर है तो वर्ग मीटर और सेंटीमीटर है तो वर्ग सेंटीमीटर। क्या आपको इतना आ गया बच्चों? अब आगे देखो, अब इसने पूछा था ना आयत का परिमाप क्या है, यानी कितने सेंटीमीटर। तो हमारा आयत का परिमाप कितना आया? चौवालीस सेंटीमीटर। हम यहाँ पर लिख देंगे चौवालीस सेंटीमीटर। अब आगे देखो बच्चों, आगे आ गया हमारा अभ्यास का समय। तो यहाँ पर हम आने वाले सभी क्वेश्चन सीखेंगे। ये देखो, हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? अरबाज ने अपनी रसोई के फर्श पर हरी वर्गाकार टाइलें लगवाने की सोची है। टाइल का हर किनारा 10 सेंटीमीटर का है। उसकी रसोई 220 सेंटीमीटर लंबी और 180 सेंटीमीटर चौड़ी है। उसे कितनी टाइलों की जरूरत पड़ेगी? अब ये सवाल ध्यान से देखो बच्चों सभी। यहाँ देखिए क्या दे रखा है, रसोई की लंबाई दे रखी है और चौड़ाई दे रखी है रसोई के फर्श की। तो हम कैसे लिख सकते हैं इसको? लंबाई रसोई के फर्श की है बच्चों ये, ठीक है। फर्श की लंबाई कितनी है देखो, 220 सेंटीमीटर। और फर्श की चौड़ाई कितनी है बताओ शाबाश, देखो इसमें 180 सेंटीमीटर है ना, 180 सेंटीमीटर। अब हम क्या करना पड़ेगा देखो, ये मान लो ये है रसोई का फर्श, लंबाई कितनी है 220 सेंटीमीटर और इसकी चौड़ाई कितनी हुई है 180 सेंटीमीटर। आ गया ना समझ में? अब इसका हमें क्या करना पड़ेगा, टाइलें कहाँ पर लगानी है, हमें टाइलें इसके अंदर लगानी है। अंदर का मतलब होता है अक्षेत्रफल, ये बात याद रखो। अंदर का मतलब अगर अंदर कोई चीज पूछी गई है ना तो उसका मतलब है हमें उसका क्षेत्रफल निकालना है। तो हम इसका क्षेत्रफल निकालेंगे तो क्या फार्मूला है क्षेत्रफल का, लंबाई गुणा चौड़ाई। तो लंबाई कितनी है 220 और चौड़ाई कितनी है 180। तो इन दोनों को अगर हम गुणा करेंगे, करके देखो, नीचे पीछे दो जीरो होगी ना, ये आ गई, और इनकी भी गुणा करके देखो शाबाश, ये आ जाएगा इतना। और ये जो है ना, ये आ गया उनतालीस हजार छह सौ। और क्षेत्रफल निकालना है तो हमें क्या लिखना पड़ेगा, वर्ग सेंटीमीटर या फिर सेंटीमीटर स्क्वायर भी लिख सकते हैं। आ गया समझ में? इस तरह से आएगा। अब आगे इसने कहा है कि टाइल का हर किनारा 10 सेंटीमीटर का है और रसोई के फर्श पर हरी वर्गाकार टाइल टाइलें लगवाने की सोची है उसने। यहाँ फर्श के उसके ऊपर वो टाइलें लगवाना चाहता है, ठीक है। तो इसने कहा है कि टाइल का 10 सेंटीमीटर की एक टाइल है, 10 सेंटीमीटर यानी कि एक वर्गाकार, 10 सेंटीमीटर का मतलब होता है ये सारी 10 10 10 हो गई, इसकी भुजा हो गई 10, ठीक है। अब फिर कैसे लिखेंगे हम, एक वर्गाकार टाइल का क्षेत्रफल निकालेंगे हम, ठीक है। एक वर्गाकार टाइल का क्षेत्रफल कितना होगा बताओ, शाबाश। क्षेत्रफल कैसे आता है, ये आयत का था तो आयत का क्षेत्रफल हमने निकाला लंबाई गुणा चौड़ाई, और टाइल का क्षेत्रफल निकालना है तो उसमें भुजा होती है, क्योंकि इसमें जो लंबाई चौड़ाई है वो बराबर होती है, तो इसलिए इसे भुजा बोलते हैं। तो भुजा गुणा भुजा, इसका फार्मूला होता है, वर्ग का होता है भुजा गुणा भुजा। तो 10 गुणा 10 कितनी हो गई, 10 गुणा 10 कितने हो गए, 100, और वर्ग सेंटीमीटर इस तरह से आ जाएगा। आ गया समझ में। अब इसने पूछा है कि रसोई के फर्श के लिए टाइलें कितनी चाहिए यहाँ पर, तो इसके टाइलें चाहिए के लिए पता है हमें क्या करना पड़ेगा, हम यहाँ लिखेंगे रसोई के फर्श के लिए टाइलें चाहिए। इसके लिए क्या फार्मूला है पता है? हाँ, फर्श का क्षेत्रफल जो है, टाइलों का जो क्षेत्रफल है वो, और ये जो फर्श का था ना वो फर्श का क्षेत्रफल, इसका ये फार्मूला आ जाता है, फर्श का क्षेत्रफल बटा टाइलों का क्षेत्रफल, ठीक है, टाइलों का क्षेत्रफल। देखो कितना था इसका, उनतालीस हजार छह सौ, और बटा टाइलों का क्षेत्रफल कितना आया हमारा, ये लो दिख नहीं रहा क्या, सौ आया। यहां से ये कट गया, कितना बच गया, तीन सौ छियानवे टाइलें। अब ये लगेंगी बच्चों इस जगह पर रसोई के अंदर तीन सौ छियानवे टाइलें लगेंगी। तो इस फार्मूले को अच्छी तरह से समझना। आप अपने घर में भी जब आप मिस्त्री वगैरह लगाते हो तो वो पूछें तो आप इजीली इस फार्मूले का यूज करके बता सकते हैं कि इतना एरिया है, इतनी लंबाई है, इतनी चौड़ाई है, तो उसका जो है ये टाइलें कितनी लगेंगी, ठीक है, आसानी से कर सकते हैं। अब आगे देखिए आता है एक वर्गाकार बगीचे की बाड़ की लंबाई 20 मीटर है, बगीचे की एक साइड कितनी लंबी होगी। अगला हमारा ये वाला है।
तो अब देखिए ये सवाल किस तरह से करेंगे। इसमें एक वर्गाकार बगीचे की बाड़ की लंबाई 20 सेंटीमीटर बताई, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? वर्गाकार बगीचे के बाड़ की लंबाई कितनी है बताओ, शाबाश। हम्म, 20 कितनी थी? मीटर। तो हम यहाँ पर लिख देंगे 20 मीटर। अब इसने पूछा बगीचे की एक साइड कितनी लंबी होगी, तो ये देखो बच्चों, ये वर्गाकार है। वर्गाकार का क्या मतलब होता है? जिसकी चारों भुजाएं बराबर हो। ये एक वर्ग है। इसने 20 मीटर, ये पूरी 20 मीटर है, और इसने पूछा है कि लंबाई कितनी, इसकी चार भुजाएं हैं, एक दो तीन, देखो चार भुजाएं हैं ना, तो इसने एक भुजा की लंबाई पूछी है कि एक भुजा की लंबाई कितनी होगी। तो अगर एक भुजा की यानी एक साइड की लंबाई अगर हमें निकालनी है तो उसका क्या तरीका होता है पता है? परिमाप है ये, आ गया समझ में? परिमाप बटा इसकी भुजाएं लिखते हैं हम, परिमाप बटा भुजाएं, आ गया समझ में? अब ये लंबाई इसने बताई है 20 मीटर, ये हमारी, हमारा परिमाप है, और इसकी भुजाएं कितनी है? चार भुजाएं है ना, ये इस तरह से परिमाप बटा चार भी लिख सकते हैं, परिमाप बटा चार ऐसे भी कर सकते हैं। आ गया समझ में? इसकी जगह बटा चार भी लिख सकते हैं, बीस बटा चार। अब हम काट देंगे, चार पंजे बीस, तो कितना हो गया? पांच मीटर। आ गया समझ में? अब ये हमारा सवाल हो गया सोल्व। आगे का हमारा सवाल है गै, बीस सेंटीमीटर लंबे एक पतले तार से एक आयत बनाई गई है। अगर आयत की चौड़ाई चार सेंटीमीटर है तो इसकी लंबाई कितनी होगी? ये वर्गाकार था ना बच्चों, अब की बार ये आयत का बनाया गया है। एक पतला तार है, उससे जो है एक बीस सेंटीमीटर लंबे तार से एक आयत बनाई गई है। देखिए पहले तो इसको समझो बच्चों, एक पतला लंबा तार है और उससे इस तरह से आयत बनाई गई है एक, आ गया समझ में? और उसकी 20 सेंटीमीटर लंबा तार था वो, तो यहां यानी इसकी पूरी ये 20 सेंटीमीटर हो गई लंबाई, कितनी हो गई? 20 सेंटीमीटर। ठीक है, आगे पूछा इसने अगर आयत की चौड़ाई, अब इसने चौड़ाई भी दे दी, तार की लंबाई दी है, यानी तार की लंबाई का मतलब ये हमारा परिमाप हो गया, आयत का परिमाप। तो हम इस क्वेश्चन को कैसे लिखेंगे? हम इस क्वेश्चन को लिखेंगे आयत का परिमाप परिमाप बताया ना, जो बाहर की बाउंड्री होती है। अब ये एक तार था पूरा लंबा 20 सेंटीमीटर, और इससे ऐसे हमने आयत बना दिया इसको, तो ये हमारा परिमाप हो गया ना। तो कितनी सेंटीमीटर है ये? 20 सेंटीमीटर परिमाप हो गया। अब आयत की चौड़ाई भी दे दी इसने, चौड़ाई दी है ना इसने, ये देखो, ये कहा इसने आयत की चौड़ाई चार सेंटीमीटर है, तो हम यहाँ पर लिख देंगे आयत की चौड़ाई कितनी, चार सेंटीमीटर। अब इसने कहा है कि क्या पूछा है इसने कि अगर इतनी है तो उसकी लंबाई कितनी होगी, लंबाई पूछी है, तो हमें लंबाई निकालने के लिए क्या तरीका है बताओ शाबाश। इसका भी फार्मूला है बच्चों, ये देखो परिमाप बटा, अब आयत का जो है लंबाई चौड़ाई निकालने का दो बटा दो आएगा, क्यों, आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है ना, तो दो घटा में यहां हम लिखेंगे चौड़ाई। ये फार्मूला है बच्चों निकालने का, इसका फार्मूला आपको याद कर लेना है कि अगर हमें एक आयत की का परिमाप दे रखा हो और लंबाई दे रखी हो या चौड़ाई दे रखी हो, इनमें से कुछ भी एक दे रखा हो और दूसरी चीज हमें निकालनी हो, तो हम क्या करेंगे, अगर इसने तो जैसे चौड़ाई दे रखी है इसकी चार सेंटीमीटर, लंबाई निकालनी है तो परिमाप बटा दो माइनस चौड़ाई। और अगर इसने चौड़ाई पूछ रखी होती यहाँ पर कि चौड़ाई कितनी होगी, लंबाई दे रखी होती, तो आ जाता परिमाप बटा दो माइनस क्या आता यहाँ, लंबाई आ जाता। अब इसको सोल्व करो, शाबाश। ये बीस परिमाप कितना है, परिमाप की जगह हम लिख देंगे बीस बटा ये दो और घटा चौड़ाई कितनी है चार। अब इसको हमें सोल्व करना है, सोल्व करके देखो यहां से ये कट गया दस और दस माइनस फोर चार, ये हो गए, कितने हो गए शाबाश, दस में से चार गए छह, यानी दस घटा चार बराबर है छह सेंटीमीटर। आ गया समझ में? इस तरह से आ जाएगा सवाल ये। तो बच्चों आज इस वीडियो में तो सिर्फ यहीं तक के सवाल मैं समझा रही हूँ, क्यों और आगे कराऊंगी तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, आपको समझ में भी नहीं आएंगे। सभी बच्चे मेरी वीडियो को अच्छी तरह से देखना और ध्यान से सुनना ताकि सभी सवाल और इसके फार्मूले आपको अच्छी तरह से समझ में आ सके। और अगली नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके अलग से जो सम है आगे के वो सारे अच्छी तरह से समझाऊंगी। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल Online Study Hub को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ बच्चों इसे सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो बच्चों फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नए सवालों के साथ। बाय।